नमस्कार, स्वागत है आपका News World India में। आपके साथ मैं हूं parul tyagi.
और आपके साथ मैं हूं kajol narayan. आज jaan ki baat में करेंगे वैक्सीनेशन के। जी हां, आज से महा अभियान की शुरुआत हो गई है। महा अभियान हुआ है वैक्सीनेशन को लेकर। आज से 18 साल से जो ऊपर के लोग हैं और 44 साल से जो नीचे के लोग हैं उनको वैक्सीन लगेगी। कई राज्यों में वैक्सीन लग रही है, लेकिन कई राज्यों ने हाथ खड़े कर दिए थे। उनका कहना था कि हमारे पास वैक्सीन की डोजेज नहीं है, इस वजह से हम इस अभियान का हिस्सा नहीं हो सकते, हम इस अभियान की शुरुआत नहीं कर सकते हैं। ज़्यादा डिटेल के लिए मैं पारुल के पास जाऊंगी। इससे पहले एक जानकारी आपको दे दूं कि लगातार संक्रमण बढ़ रहा है और अगर बीते 24 घंटे की मैं बात करूं तो 4 लाख का आंकड़ा क्रॉस हो गया है। अंदाज़ा आप लगा सकते हैं, जो एक्सपर्ट्स हैं वो पहले ही कह चुके हैं कि जैसे ही मई की शुरुआत होगी वैसे ही आंकड़ा 10 लाख, 35 लाख, 38 लाख तक भी जा सकता है। डरने की जरूरत नहीं है और ना हम आपको डरा रहे हैं, लेकिन सावधान रहने की जरूरत है। बाकी किन राज्यों में किस तरह से वैक्सीनेशन की प्रोसेस चल रही है पारुल बताएंगी।
बिल्कुल काजोल, देखिए तमाम राज्य ऐसे हैं जिन्होंने एक तारीख आने से यानी आज से पहले 3-4 दिनों पहले से ऐसी खबरें सामने आ रही थी कि हमारे राज्य में एक तारीख से वैक्सीनेशन जो है 18 साल से ऊपर के लोगों का नहीं किया जा सकता।
जी
वो इसलिए क्योंकि हमारे पास उतनी मात्रा में डोज नहीं है वैक्सीन की जो हम लोगों तक पहुंचा सके। लेकिन देखिए सबसे पहले मैं आपको ये बताना चाहूंगी किन किन राज्यों में आज वैक्सीनेशन शुरू नहीं हुआ है। उनमें देखिए कर्नाटक है और दिल्ली, पंजाब, मध्य प्रदेश, बिहार, तमिलनाडु, जम्मू कश्मीर, गोवा, उत्तराखंड, झारखंड, अरुणाचल प्रदेश, ये सभी वो राज्य हैं जहां पर आज वैक्सीनेशन जो है शुरू नहीं हुआ। फिर देखिए अगर यूपी और गुजरात की बात की जाए तो गुजरात में देखिए 10 जिलों में आज वैक्सीन जो है लगवानी 18 साल से ऊपर के लोगों को शुरू की गई है।
बिल्कुल पारुल, आप आगे बताएं। उससे पहले एक ज़रूरी जानकारी इसमें ही ऐड ऑन करना चाहूँगी कि दिल्ली में पूरी तरह से वैक्सीनेशन शुरू नहीं हुआ है, लेकिन दिल्ली के 3 अस्पताल ऐसे हैं जहां पर वैक्सीनेशन की प्रोसेस देखी गई है।
जी बिल्कुल बिल्कुल काजोल, और देखिए यूपी की बात की जाए तो यूपी में आज से 7 जिलों में वैक्सीनेशन जो है 18 साल से ऊपर के लोगों का शुरू हुआ है और वो 7 राज्य वो 7 जिले वो हैं जिनमें कोरोना के मामले सबसे ज्यादा है। गुजरात में भी जिन 10 जिलों में आज से वैक्सीनेशन अभियान शुरू हुआ है वो 10 जिले वो हैं जहां पर मामले बहुत ज्यादा। देखिए यूपी में वो 7 जिले कौन कौन से मैं आपको बता दूं, लखनऊ, कानपुर, प्रयागराज, वाराणसी, गोरखपुर, मेरठ, ये 7 जिले यूपी में ऐसे हैं जहां पर संक्रमण के मामले बहुत ज्यादा तेजी से बढ़ रहे हैं और बहुत ज्यादा मात्रा में लोग हैं संक्रमित वहां पर।
जी
फिर देखिए अगर छत्तीसगढ़ की बात करूं तो छत्तीसगढ़ में 18 साल से ऊपर के लिए भी चरणबद्ध तरीके से वैक्सीनेशन कराया जाएगा, यानी कि पहले जो राशन कार्ड धारक हैं उनका वैक्सीनेशन होगा। ये छत्तीसगढ़ सरकार की तरफ से कहा गया है कि जो राशन कार्ड धारक हैं उनका होगा। अगर मैं उड़ीसा की बात करूं तो देखिए वहां पर सिर्फ और सिर्फ भुवनेश्वर में आज से वैक्सीनेशन अभियान 18 साल से ऊपर के लोगों का शुरू किया गया। अगर देखिए बहुत सारे दक्षिण राज्य ऐसे हैं जहां पर आज से नहीं शुरू हुआ, उनमें शामिल हैं तमिलनाडु, केरल, आंध्र प्रदेश, कर्नाटक, पुडुचेरी।
इन राज्यों में आज से वैक्सीनेशन अभियान जो है 18 साल से ऊपर के लोगों का नहीं शुरू हुआ है। वो इसलिए क्योंकि इन सभी के पास पर्याप्त मात्रा में वैक्सीन की डोजेज नहीं है, चाहे केंद्र सरकार की तरफ से पहुंचनी हो या फिर खुद डायरेक्ट कंपनी से पहुंचनी हो, वो कहीं ना कहीं पहुंचती हुई नहीं पहुंच रही हैं।
जी।
इसीलिए आज से इन तमाम राज्यों में वैक्सीनेशन अभियान जो है 18 साल से ऊपर के लोगों का नहीं हुआ। लेकिन काजोल, कहीं ना कहीं इन सबके बीच एक सवाल ये खड़ा होता है कि जब इतने सारे राज्य वैक्सीनेशन अभियान के लिए तैयार ही नहीं थे, फिर क्यों, किस बात की जल्दी की गई?
बिल्कुल पारुल, सवाल बहुत गंभीर है, लेकिन इसे हम बहुत अलग पॉजिटिव वे में समझ सकते हैं कि जिन राज्यों के पास है कम से कम वो तो इस अभियान की शुरुआत कर दे, ताकि जो ये चेन बनी हुई है ये ब्रेक हो जाए।
बिल्कुल
और वैक्सीनेशन अगर प्रोसेस नहीं शुरू हुआ है जिन राज्यों में तो घबराने की ज़रूरत नहीं है, क्योंकि लगातार केंद्र सरकार राज्य सरकार से संपर्क में है, जो इंस्टीट्यूट हैं वो संपर्क में है राज्य सरकारों से।
बिल्कुल
और वैक्सीन क्या है कि 15 दिन का समय लगातार इंस्टीट्यूट मांग रहे हैं, तो 15 दिन में वैक्सीन आ जाएगी, उसके बाद प्रोसेस शुरू हो जाएगा।
बिल्कुल
लेकिन कुछ कुछ जगहों पर बहुत अच्छे तरीके से हमने देखा कि वैक्सीनेशन का प्रोसेस हुआ है, कई लोगों को वैक्सीन आज लगी है। उम्मीद करते हैं कि इस महाअभियान से कोरोना कहीं ना कहीं हारेगा।
बिल्कुल
लेकिन सवाल इसके इतर पारुल ये भी है कि संक्रमण अब बहुत ज़्यादा तेज़ी के साथ बढ़ रहा है।
बिल्कुल
इस महाअभियान का प्रोसेस हमें बहुत तेज़ी के साथ करना है, लेकिन जब खबरें नकारात्मक आ रही हैं कि हमारे पास वैक्सीन नहीं है इसलिए हम वैक्सीन अभियान शुरू नहीं कर रहे हैं, तब कहीं ना कहीं लोगों के मन में डर है। तो लोगों को ये हम बता देते हैं कि डरने की ज़रूरत नहीं है। अगर आप तक वैक्सीन नहीं पहुंची है या आप वैक्सीन नहीं लगवा पाए हैं फिलहाल 1-2 दिन, क्योंकि अभी थोड़ा ज़्यादा रहेगा संख्या, क्योंकि हमने जब देखा था, जब रजिस्ट्रेशन हुआ था तब भी एकदम से जो साइट्स थी वो डाउन हो गई थी बिल्कुल।
बिल्कुल
कोविन और आरोग्य सेतु ऐप की मैं बात करूं तो अब भी ऐसी तस्वीरें सामने आ सकती हैं, लेकिन उससे घबराने की ज़रूरत नहीं है।
आरोग्य
स्टार्टिंग में होगा थोड़ा, लेकिन उसके बाद प्रोसेस जब बढ़ेगा और जब डिमांड बढ़ रही है और जब उत्पादन बढ़ेगा तो उसके बाद चीज़ें सारी स्मूथ हो जाएंगी, इसलिए घबराएं नहीं।
बिल्कुल काजोल। और देखिए एक अपडेट ये भी है, फोर्टिस के जितने भी तमाम अस्पताल हैं हमारे देश में, उन्होंने अपने यहाँ से एक बयान जारी किया है, वो ये कि फोर्टिस के जितने भी ब्रांचेज हैं अलग अलग राज्यों में, अलग अलग शहरों में, वहां पर वैक्सीनेशन आज से शुरू हो गया। यानी ये खुद से फोर्टिस अस्पताल की तरफ से खुद का कॉल है कि आज वैक्सीनेशन उनकी तरफ से शुरू हो गया है। क्योंकि देखिए जो देरी हो रही है वो इसलिए हो रही है क्योंकि तमाम अस्पताल ऐसे हैं जो अपनी साइट से अपडेट नहीं कर रहे हैं, वो इसलिए क्योंकि वहां पर पर्याप्त मात्रा में डोजेज नहीं है और अस्पताल इसीलिए अपडेट नहीं कर पा रहे हैं।
जी।
और रजिस्ट्रेशन कराने की मैं बात करूं तो रजिस्ट्रेशन भी बहुत सारे लोगों को स्लॉट इसलिए नहीं मिल पा रहा है क्योंकि अस्पताल वहां पर अपडेट नहीं कर रहे हैं स्लॉट को लेकर, क्योंकि उनके पास अभी भी डोजेज इतनी मात्रा में नहीं है। और अगर आप रजिस्ट्रेशन कर रहे हैं, आपने किया होगा तो आप देख सकते हैं कि वहां पर 45 साल से ऊपर के लोगों के लिए ही स्लॉट अभी मिल रहा है, 18 साल से ऊपर के लोगों के लिए कोई भी स्लॉट नहीं है। लेकिन चलिए ये तो वैक्सीनेशन की बात हुई। अब देश में जिस तरह से कोरोना के मामले बढ़ रहे हैं उससे चिंता भी उतनी ज्यादा बढ़ती जा रही है। और ऐसे में देखिए कहीं ना कहीं ये कहूंगी कि समाधान जो है इस चेन को तोड़ने का, इस संक्रमण को रोकने का, वो लॉकडाउन ही दिखता हुआ नजर आ रहा है। क्योंकि देखिए अभी तक पाबंदियां सख्त कर दी गई थी, लेकिन पिछले साल जिस तरह से सख्त लॉकडाउन लगाया गया था तभी कोरोना के मामले जो है कम हुए थे कुछ ना कुछ।
जी
लेकिन इस बार जो है 3 लाख, आज 4 लाख मामले 24 घंटे में सामने आए, तब भी हमारे देश में तमाम चीजें खुली हुई हैं, तमाम लोग इधर से उधर जा सकते हैं, हर वो चीज कर सकते हैं जो पिछली बार नहीं कर पाए थे। देखिए ऐसे में अमेरिका के हेल्थ एक्सपर्ट्स की बात करें तो उन्होंने चेताया है देश में बढ़ते संक्रमण को लेकर। वो इसलिए क्योंकि उन्होंने कहा है कि India को, भारत को कहीं ना कहीं लॉकडाउन की जरूरत है, तभी ये चेन टूटेगी।
बिल्कुल, और इसको बहुत बेहतर तरीके से हम समझ सकते हैं। देखिए, इस बार उतनी सख्ताई नहीं दिखाई दे रही है, लेकिन लगातार ये कहा जा रहा है कि आप लोग सावधान रहिए, सुरक्षित रहिए।
बिल्कुल
पिछली बार जब लॉकडाउन लगाया गया था, बहुत लंबा एक प्रक्रिया थी, बहुत लंबे दिन थे और आर्थिक संकट जो है लोगों के सामने था, चाहे वो उद्योगपति हो चाहे वो आम मजदूर हो।
बिल्कुल
इस बार ये चीज़ें इसलिए नहीं की जा रही क्योंकि हम पिछले साल से अभी उभर नहीं पा रहे हैं। हम सोच रहे हैं अभी, यानी कि सरकार की मैं बात कर रही हूँ, सरकार सोच रही है कि लोगों की आर्थिक स्थिति पर भी संकट ना हो और ये कोरोना का संक्रमण जो है वो भी जल्द से जल्द खत्म हो जाए।
बिल्कुल
लेकिन उसके बावजूद पारुल, आप कह रही हैं कि लॉकडाउन की बात लगातार हो रही है। अमेरिका के जो एक्सपर्ट्स हैं वो कह रहे हैं कि भारत को लॉकडाउन लगाना चाहिए।
बिल्कुल
भारत में भी एक तबका ऐसा है जो लॉकडाउन लगाने के पक्ष में है क्योंकि इससे चेन ब्रेक हो जाएगी और हॉस्पिटल जो है, हमारी जो पूरी स्वास्थ्य महकमा है, स्वास्थ्य जो पूरा व्यवस्था है, उसको भी सांस लेने का टाइम मिलेगा, क्योंकि अभी ऐसे हालात हैं कि डॉक्टर्स को सांस लेने की फुर्सत तक नहीं मिल रही है, उनको थोड़ा टाइम मिलेगा।
बिल्कुल
इसके अलावा अगर दूसरे तबके की भी बात करूँ तो उनका ये कहना है कि उन उन जगहों पर लॉकडाउन लगाया जाए जहां पर ज़्यादा मामले सामने आ रहे हैं।
बिल्कुल
विकल्प ये भी बहुत अच्छा है और विकल्प लॉकडाउन का वो तो सबके सामने ही है। अब देखना होगा कि केंद्र सरकार इस पर क्या फैसला लेती है, क्योंकि सुप्रीम कोर्ट लगातार, चाहे केंद्र सरकार हो चाहे राज्य सरकार हो, दोनों को फटकार लगा रही है और जवाब मांग रही है कि तुरंत आप जवाब दें कि आप क्या प्लान कर रहे हैं। इसके अलावा अगर यूपी की मैं बात करूं तो यूपी में जो पंचायत चुनाव हुए थे उसके जो नतीजे हैं वो भी कल सामने आने वाले हैं। सुप्रीम कोर्ट से हरी झंडी मिल गई है।
बिल्कुल
ऐसे में संक्रमण बढ़ रहा है, लोग ये कह रहे हैं कि मतगणना क्या इतनी ज़्यादा ज़रूरी है, इसीलिए तमाम कुछ चैनल्स ऐसे हैं, पारुल, कुछ ट्वीट्स मैंने देखे थे, कुछ चैनल्स ऐसे हैं जो ये कह रहे हैं कि हम जो है ग्राउंड जीरो पर नहीं जाएंगे मतगणना के दौरान, हम जब नतीजे आ जाएंगे सारे तब हम एक बार दिखा देंगे।
जी
तो ये बहुत अच्छी पहल मैं मान सकती हूँ कि सिर्फ चुनाव ज़रूरी नहीं है, चुनावों की मतगणना, आपने चुनाव करा दिए इस पेंडेमिक टाइम में, अब मतगणना पर तो कम से कम आप दूर रहकर मतगणना हो जाए बहुत आसान तरीके से कोविड के जो प्रोटोकॉल्स है उसके साथ।
बिल्कुल बिल्कुल
उसके बावजूद जब नतीजे आए तो चैनल्स पर दिखा दिए जाए, लेकिन कुछ लोग ऐसे हैं जो मानने के लिए तैयार नहीं हैं।
बिल्कुल
ये चीज़ें बेहद ज़रूरी हैं देखनी और समझनी।
बिल्कुल काजोल, और कहीं ना कहीं हर चीज़ को लेकर कुछ लोग ऐसे होते हैं कि वो मान जाते हैं एकदम से और कुछ लोग ऐसे होते हैं जो नहीं मानते। और देखिए, हालांकि नतीजे कल आएंगे, सुप्रीम कोर्ट हो, इलेक्शन कमीशन हो, उन्होंने पहले ही नतीजे आने के बाद जश्न न मनाए उस पर रोक लगा दी है। तो ये सबसे अच्छी बात है, क्योंकि देखिए मद्रास हाई कोर्ट से चुनाव आयोग को पहले ही फटकार लग चुकी थी, क्योंकि इतनी बड़ी पेंडेमिक में, इतनी महामारी में कोरोना के मामले जब 2 लाख 3 लाख आ रहे थे, उस बीच में चुनाव करा दिए चुनाव आयोग ने, बड़ी बड़ी रैलियां हुई, तो उसको लेकर पहले ही चुनाव आयोग को फटकार जो है वो लग चुकी है। लेकिन अब जो है चुनाव आयोग हो, सुप्रीम कोर्ट हो, उन्होंने नतीजे आने के बाद जश्न पर रोक लगा दी है। ऐसे में अब देखने वाली बात होगी, बिल्कुल काजोल, और अब देखने वाली बात होगी कल किस तरह से सिचुएशन को हैंडल किया जाएगा, मतगणना होगी, उसके बाद क्या हालात होंगे और आगे आने वाले दिनों में लॉकडाउन को लेकर क्या स्थिति होगी, मामले किस तरह से बढ़ेंगे या फिर घटेंगे, उसको देखकर जो भी अपडेट होगा वो लगातार हम आप तक पहुंचाते रहेंगे।
और ये बहुत अच्छा फैसला है पारुल।
फिलहाल के लिए बस इतना ही, आप देखते रहिए news world India.